Hello everyone, welcome to today's class. तो पिछले क्लास में हमने देखा था फिक्स स्टोरेज बिन टाइप और आज की क्लास में हम देखने वाले हैं BULK STORAGE TYPE। तो BULK STORAGE TYPE क्या होता है, उसका यूटिलाइज हम कब करते हैं और उसका बेनिफिट्स क्या होता है और उसको आईएमजी सेटिंग्स कैसे रहता है, ये सारे डिटेल्स हम जानेंगे आज के क्लास में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले BULK STORAGE TYPE होता क्या है। नॉर्मली BULK STORAGE TYPE जब हम बिगर साइज ऑफ मटेरियल को एक साथ क्लब करके रखते हैं तब हम उसको क्या बोलते हैं, BULK STORAGE TYPE। सपोज हम कोई, अ, जैसे मटेरियल होता है, सपोज हम, अ, कोई फूड मटेरियल, तो यहाँ पे अगर हम इमेज में देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे मटेरियल को क्या किया गया है, वन बाय वन, मतलब एक के पास एक और एक के ऊपर एक यहाँ पे मटेरियल को स्टोर किया गया है। तो ऐसे जब हम स्टोर करते हैं उसको बोलते हैं BULK STORAGE TYPE। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मटेरियल यहाँ पे आप देख सकते हैं फूड मटेरियल टाइप जो होता है, जो कि बोरे में या फिर कट्टे में आता है, उसको हम क्या करते हैं, एक के ऊपर एक स्टोरेज करते हैं और साइड बाय साइड भी यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड बाय साइड भी स्टोर किया जाता है। तो बेसिकली इस टाइप का जो मटेरियल रहता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मटेरियल है इसको स्टैक करके रखा गया है एक के ऊपर एक और साइड बाय साइड रखा गया है। तो यहाँ पे नॉर्मली हमको फायदा क्या होता है, हमारा फिजिकल स्टोरेज बिन हमको कम हो जाता है, नीड कम हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमको एक स्ट्रक्चर बनाया गया है, एक बिन बनाया गया है, उसके अंदर हमको मटेरियल रखना है, लेकिन हमको यहाँ पे ऐसा कुछ भी बनाने की ज़रूरत नहीं है। हम बल्क में एक जगह पे मटेरियल को स्टोर कर सकते हैं। तो हम अगर ऐसे मटेरियल को स्टोर करेंगे तो हम यहाँ पे इजीली इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो पॉजिटिव पॉइंट होता है वो ये है कि आपका फिजिकल स्टोरेज बिन का रिक्वायरमेंट जो है वो कम हो जाएगा। और दूसरा जो है आपका जो, अम, यहाँ पे जो आइटम है ये आप इजीली एक्सेसिबल हो सकता है, एक्सेस कर सकते हैं। मतलब आप यहाँ से जो बॉक्स है, बॉक्स के अंदर से मटेरियल जो है आप इसको रिमूव कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली अगर आपको बॉक्स रिमूव करना है तो बॉक्स भी आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो बेसिकली ये होता है आपका जो BULK STORAGE का जो फ़ायदा रहता है वो ये रहता है। तो आप एक जगह पे ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल रख सकते हैं और आपको यहाँ पे कोई स्ट्रक्चर की ज़रूरत नहीं पड़ती है और कोई भी यहाँ पे फिजिकल बिन की ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो ये हमारा पॉजिटिव पॉइंट होता है। तो अब चलिए देखते हैं हम इसको, ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट है कि हम इसको कितना मटेरियल हम यहाँ पे रख सकते हैं और कितना स्टैक में इसको रख सकते हैं। तो ये बेसिकली आपका storage unit type के ऊपर डिपेंड करता है। आप यहाँ पे जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बॉक्स के ऊपर बॉक्स रखा गया है, तो एक बॉक्स का कैपेसिटी कितना होता है और उसका वेट कितना होता है और एक बॉक्स के ऊपर हम उस वेट के हिसाब से कितना बॉक्स यहाँ पे अलाउेबल है, हम कितना बॉक्स रख सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपका storage unit type पे। तो storage unit type से आप देख सकते हैं आप वहाँ पे कितना मटेरियल रख सकते हैं और कितना स्टॉक आप बना सकते हैं। तो ये सारा डिटेल्स हम जानेंगे अपने SAP के स्क्रीन में। तो चलिए SAP के स्क्रीन में हम देखते हैं इसका जो आईएमजी सेटिंग्स है और इसको कैसे हम कर सकते हैं। तो इसके लिए हमको जाना पड़ेगा एसपीआरओ। तो यहाँ पे हम जाते हैं जो लॉजिस्टिक्स एग्जीक्यूशन, लॉजिस्टिक्स एग्जीक्यूशन से यहाँ पे वेयरहाउस मैनेजमेंट, वेयरहाउस मैनेजमेंट से हम जाते हैं मास्टर डेटा पे। तो यहाँ पे हमको जाना है डिफाइन स्टोरेज टाइप पे। तो यहाँ पे हम स्टोरेज टाइप पे जाते हैं। तो यहाँ पे अगर हम अपना ware house location W zero one ले लेते हैं और यहाँ पे स्टोरेज टाइप जो डबल ज़ीरो फोर है इसको हम ले लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ब्लॉक स्टोरेज का है। तो यहाँ पे अगर हम इसके डिटेल्स में जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पुट अवे स्ट्रेटेजी है, यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे तो पुट अवे स्ट्रेटेजी बी पे है, यानी कि BULK STORAGE पे है। और यहाँ पे स्टॉक प्लेसमेंट के लिए यहाँ पे एडिशन टू स्टॉक यहाँ पे है, मतलब हम जब भी मटेरियल अवेलेबल होगा उसके बाद भी हम यहाँ पे मटेरियल रख सकते हैं। और यहाँ पे storage unit type का जो चेक है वो एक्टिव है यहाँ पे, क्योंकि हम जो मटेरियल को एक के ऊपर एक रखेंगे उसके लिए हमको स्टोरेज यूनिट का चेक करना वो मैंडेटरी हो जाता है। और यहाँ पे आप स्टॉक रिमूवल पे देख सकते हैं, यहाँ पे एफ यानी कि ये फीफो टाइप का स्टॉक रिमूवल होता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। तो जो भी मटेरियल पहले आएगा वो मटेरियल पहले जाएगा। तो ये बेसिकली होता है आपका स्टोरेज टाइप का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपको यहाँ पे देखना है। तो अब ये हम पे अभी हम बैक चलते हैं। तो बैक जाने के बाद हम जाते हैं डिफाइन, हम जाते हैं यहाँ पे स्टोरेज बिन के ऊपर। तो स्टोरेज बिन पे हमको बिन स्ट्रक्चर यहाँ पे डिफाइन करना है। तो बिन स्ट्रक्चर पे हम यहाँ पे जाते हैं, अपना जो डब्ल्यू ज़ीरो वन है और स्टोरेज टाइप जो है वो हमने ज़ीरो ज़ीरो फोर लिया था। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं, हमने ऑलरेडी यहाँ पे एक सीक्वेंस यहाँ पे ऐड किया हुआ है, तो आप अगर चाहें तो इसको डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने एक टेम्पलेट लिया हुआ है, एक स्ट्रक्चर लिया हुआ है और यहाँ पे स्टार्ट और एंड वैल्यू हमने लिया हुआ है। तो अगर आपको सिमिलरली दूसरा यहाँ पे आपको बनाना है बिन स्ट्रक्चर तो आप यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं। I hope आपको टेम्पलेट और स्ट्रक्चर के बारे में ऑलरेडी पता है। आप अगर चाहें तो यहाँ पे बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं ए ज़ीरो वन का हमारा बनाया गया है, तो सिमिलरली आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो यहाँ से हम बैक चलते हैं। नेक्स्ट हमको जाना है स्ट्रेटेजी में।
तो स्ट्रैटेजी में सबसे पहले हमको जाना है स्टोरेज टाइप सर्च में। तो यहाँ पे हम चलते हैं डिफाइन में। डिफाइन में हम यहाँ पे अपना जो वेयरहाउस नंबर है डब्ल्यू ज़ीरो वन पे देख लेते हैं हमारा स्टोरेज इंडिकेटर बल्क के लिए कुछ है क्या। यहाँ पे हमारा कोई बल्क के लिए इंडिकेटर नहीं है, तो हम यहाँ पे न्यू एंट्रीज पे जाते हैं। तो हम यहाँ पे डब्ल्यू ज़ीरो वन ले लेते हैं और इंडिकेटर जो है उसको बी एल के ले लेते हैं और डिस्क्रिप्शन यहाँ पे हम ले लेते हैं BULK STORAGE। तो इसको एंटर कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। तो अभी हम यहाँ से बैक चलते हैं। बैक जाने के बाद हम यहाँ पे डिटरमाइन सर्च सीक्वेंस पे जाते हैं। तो यहाँ पे हमको सबसे पहले देखना है क्या हमारे वेयरहाउस के लिए डबल ज़ीरो फोर के लिए कोई एंट्री है। तो डब्ल्यू ज़ीरो वन में जाते हैं और यहाँ पे हम इसको एंटर करते हैं। तो डबल डब्ल्यू ज़ीरो वन के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी बल्क टाइप का नहीं है। तो हम यहाँ पे न्यू एंट्रीज पे जाते हैं और अपना जो स्टोरेज लोकेशन है हम यहाँ पे डब्ल्यू ज़ीरो वन ले लेते हैं और यहाँ पे आप ऑपरेशन ई ले लीजिए जो कि हमारा पुट अवे के लिए होता है। तो नेक्स्ट जो है स्टोरेज टाइप इंडिकेटर है। तो स्टोरेज टाइप यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टोरेज टाइप इंडिकेटर, यहाँ पे आप बी एल के ले लीजिए ब्लॉक जो हमने लिया था। और यहाँ पे फर्स्ट स्टोरेज टाइप के लिए यहाँ पे जो storage type first storage type है यहाँ पे आप double zero four double zero four ले लीजिए। सिमिलरली आप यहाँ पे W zero one and operation जो है उसको ए ले लीजिए जो हमारा पिकिंग के लिए होता है। और यहाँ पे ब्लॉक स्टोरेज टाइप इंडिकेटर ले लीजिए और यहाँ पे जो रिमूवल के लिए है ज़ीरो ज़ीरो फोर फर्स्ट सिलेक्शन दे दीजिए। तो यहाँ पे इसको सेव कर लेते हैं। तो अभी हम यहाँ से बैक चलते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो है आपको यहाँ पे स्टोरेज सेक्शन नहीं होता है क्योंकि हमारा बल्क स्टोरेज है। तो यहाँ पे फास्ट मूविंग या फिर स्लो मूविंग या फिर कोई भी स्टोरेज सेक्शन नहीं रहता है। तो हमको यहाँ पे सीधा सीधा जाना है स्टोरेज बिन सर्च पे, बिन टाइप सर्च पे। तो यहाँ पे हम स्टोरेज बिन पे जाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है आपको स्टोरेज टाइप पे जाना है। यहाँ पे आपको अपना जो स्टोरेज टाइप है, कौन सा स्टोरेज टाइप आप अलाउ करना चाहते हैं अपने जो स्टोरेज टाइप के लिए, यहाँ पे आप अलाउ कर सकते हैं। तो हम पोजीशन में जाते हैं, अपना वेयरहाउस लोकेशन डब्ल्यू ज़ीरो वन में जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डबल ज़ीरो फोर के लिए कोई भी यहाँ पे storage unit type नहीं है। तो हम यहाँ पे न्यू एंट्रीज पे जाते हैं और अपना जो वेयर हाउस नंबर है डब्ल्यू ज़ीरो वन देते हैं। यहाँ पे जो हमारा स्टोरेज टाइप है वो डबल ज़ीरो फोर लेते हैं और यहाँ पे जो फर्स्ट स्टोरेज यूनिट है उसको हम बी एक्स वन दे देते हैं और जो सेकंड है उसको हम बी एक्स टू दे देते हैं, यानी कि ये बॉक्स टाइप का स्टोरेज होता है। थर्ड जो रहता है उसको बी एक्स थ्री दे देते हैं और जो हमारा फोर्थ स्टोरेज रहेगा इसको हम ई वन दे देते हैं और जो फिफ्थ रहेगा उसको हम ई टू दे देते हैं। तो यहाँ पे हम इसको एंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको सेव कर लेते हैं। तो बेसिकली हम जो यहाँ पे फर्स्ट प्रायोरिटी दे रहे हैं, जो यहाँ पे अलाउड कैटेगरी है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बी एक्स वन यानी कि स्मॉल बॉक्स होता है, बी एक्स टू यानी कि मीडियम बॉक्स होता है, बी एक्स थ्री यानी कि बॉक्स बिग साइज होता है। और यहाँ पे जो ई वन होता है वो यूरो पैलेट वन मीटर हाइट के लिए होता है और ई टू जो होता है वो टू मीटर हाइट के लिए होता है। तो मैक्सिमम यहाँ पे वन मीटर हाइट के लिए आप रख सकते हैं कोई भी मटेरियल और टू मीटर हाइट के लिए कोई भी मटेरियल यहाँ पे रख सकते हैं। तो बेसिकली इतने सारे जो हमारे storage unit type है वो हम यहाँ पे एक्टिवेट कर रहे हैं, मतलब ये अलाउ कर रहे हैं सिर्फ यही वाले स्टोरेज टाइप जो है वो बल्क स्टोरेज में आपको रखने के लिए अलाउ रहेगा। तो यहाँ से हम बैक चलते हैं। नेक्स्ट जो है हमको जाना है पुट अवे स्ट्रैटेजी के लिए। तो यहाँ पे पुट अवे स्ट्रैटेजी के लिए आपको अगर कोई एडिशनल यहाँ पे पुट अवे स्ट्रैटेजी के लिए कुछ डिफाइन करना है तो आप यहाँ पे बल्क स्टोरेज पे जा सकते हैं। यहाँ पे define strategy for bulk storage, तो यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स के लिए हम जा सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको जाना है डिफाइन में। तो डिफाइन में आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम पोजीशन में जाएं डब्ल्यू ज़ीरो वन और यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो फोर के लिए हम देख लेते हैं, हमारा कोई एंट्री यहाँ पे है नहीं, तो हम यहाँ पे न्यू एंट्रीज पे जाते हैं। तो यहाँ पे न्यू एंट्रीज पे जाने के बाद हम यहाँ पे डब्ल्यू ज़ीरो वन ले लेते हैं और जो स्टोरेज टाइप है डबल ज़ीरो फोर ले लेते हैं। तो यहाँ पे पहला जो इंडिकेटर है वो है कंबाइंड पुट अवे के लिए। तो ये कंबाइंड पुट अवे होता क्या है? नॉर्मली अगर आप क्या करते हैं, सपोज आप यहाँ पे मटेरियल प्लेस करना चाहते हैं जो बल्क एरिया में होता है या फिर बल्क स्टोरेज टाइप पे होता है, तो यहाँ पे अगर आप कभी भी मटेरियल यहाँ पे पुट करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिस्टम क्या करता है, सिस्टम इसके पहले वाले जो भी आपका आइटम रहेगा, जैसे पहले वाले जो भी मटेरियल यहाँ पे ऑलरेडी प्लेस हुआ है उसका सारे डिटेल्स ये कैप्चर करेगा। कैप्चर करने का, कैप्चर करने के बाद इसका जो टीओ जनरेट होगा, टीओ जनरेट होने से पहले ये सारा जो डिटेल्स रहेगा, इसका मतलब आप जो सिमिलर काइंड ऑफ मटेरियल और सिमिलर काइंड ऑफ प्लेसमेंट, जैसे आप कौन से सिमिलर मटेरियल इस ज़ीरो ज़ीरो फोर टाइप के मटेरियल के, अम, जो storage unit type है, स्टोरेज यूनिट है, सॉरी स्टोरेज टाइप है, इसके अंदर जो आप रखना चाहते हैं तो उसके लिए कितने सारे मटेरियल है, वो अगर सारे मटेरियल अवेलेबल है तो वो सारे मटेरियल को कंबाइन करके एक ही पुट अवे प्रोसेस में डालेगा। तो इसके लिए इसको बोलते हैं कंबाइंड पुट अवे। अगर ज़्यादा मटेरियल होगा तो सारे मटेरियल को ये एक ही साथ पुट अवे के लिए, अ, यहाँ पे अलाउ करेगा। तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है यहाँ पे पार्शियल क्वांटिटी मैनेजमेंट के लिए है। तो पार्शियल क्वांटिटी मैनेजमेंट बेसिकली क्या होता है, आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप पैलेट में पार्शियल क्वांटिटी रख सकते हैं रादर देन अगर आपको कोई भी मूवमेंट करना है, सपोज आप फुल क्वांटिटी मूवमेंट करना चाहते हैं, उसके बदले में आप यहाँ पे पार्शियल क्वांटिटी भी रख सकते हैं। तीसरा जो इंडिकेटर है यहाँ पे ब्लॉक फॉर पुट अवे, ये बेसिकली होता क्या है, सपोज जैसा कि हमने यहाँ पे, अ, सपोज अगर हम ये इमेज पे जाएँ तो सपोज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मटेरियल यहाँ पे प्लेस किया गया है, वन ऑन अनदर यहाँ पे प्लेस किया गया है। सपोज हम इसको एग्जांपल ले लेते हैं, इसको हम सपोज एग्जांपल ले लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे मटेरियल यहाँ पे प्लेस किया गया है। सपोज ये जो टॉप वाला बॉक्स है यहाँ से हमारा मटेरियल हम रिमूव कर रहे हैं, राइट, यहाँ से हम मटेरियल रिमूव कर रहे हैं। तो यहाँ पे जब हम पहला मटेरियल यहाँ से रिमूव कर रहे हैं उसके बाद क्या होता है, ये जो आपका बॉक्स रहेगा ये बॉक्स को ब्लॉक किया जाएगा पुट अवे के लिए। ओके, तो यहाँ पे क्या किया जाएगा, ये बॉक्स को ब्लॉक किया जाएगा पुट अवे के लिए, जब तक इसका सारे जो मटेरियल है जब तक रिमूव नहीं हो जाते, इस बॉक्स के अंदर से सारे मटेरियल जब तक रिमूव नहीं हो जाते, जब तक ये बॉक्स एम्प्टी नहीं हो जाता, जब तक ये पूरा खाली नहीं हो जाता, तब तक इसको पुट अवे के लिए ब्लॉक किया जाएगा, ताकि जो दूसरे अवेलेबल बॉक्सेस हैं उसके अंदर हम मटेरियल रख सकें और ये मटेरियल, ये जो बॉक्स है इसको हम पूरा खाली कर सकें। तो बेसिकली ये प्रोसेस होता है जब हम यहाँ पे blocked for put away select करते हैं। तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और अगर आपको कोई भी दूसरा यहाँ पे सेटिंग्स लेना है आप यहाँ पे ले सकते हैं। ये हमको, ये तीन इंडिकेटर जो है ये हमको ज़रूरी है, तो हम इसके लिए इसी को ही सिलेक्ट कर रहे हैं। हम इसको एंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको सेव कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम बैक चलते हैं। तो नेक्स्ट जो है यहाँ पे बल्क स्टोरेज इंडिकेटर है, इसको हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बल्क स्टोरेज इंडिकेटर क्रिएट किया गया है। तो हम यहाँ पे पोजीशन में जाते हैं और डब्ल्यू ज़ीरो वन पे जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बल्क इंडिकेटर जो है बी एल यहाँ पे दिया गया है, जो कि बल्क इंडिकेटर के लिए यहाँ पे जो इसका डिस्क्रिप्शन है वो बल्क इंडिकेटर के लिए दिया गया है, यानी कि यहाँ पे जो सिंबल है वो बी एल है। तो अभी हम यहाँ से बैक चलते हैं। ये ऑलरेडी हमारा डिफाइंड है क्योंकि हमने यहाँ पे कॉपी किया है जो डब्ल्यू ज़ीरो ज़ीरो वन जो हमारा वेयर हाउस नंबर है वहाँ से हमने कॉपी किया है, इसके लिए ये ऑलरेडी यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आपको कोई दूसरा बल्क स्टोरेज इंडिकेटर आपको यहाँ पे डिफाइन करना है तो आप कर सकते हैं, इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। सपोज हम यहाँ पे सपोज हम यहाँ पे वाई एल ले लेते हैं और यहाँ पे सपोज हम हैवी मटेरियल ले लेते हैं। तो हैवी मटेरियल हम सपोज यहाँ पे ले लेते हैं और इसको हम सेव कर लेते हैं। तो अभी हम यहाँ से बैक चलते हैं। नेक्स्ट जो है वो है ब्लॉक स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, हम कितना मटेरियल रख सकते हैं उसको हमको डिफाइन करना पड़ेगा। हम यहाँ पे सपोज डब्ल्यू ज़ीरो वन पे जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा स्टोरेज टाइप डबल ज़ीरो फोर है उसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं बिन टाइप जो है storage bin type B one है और यहाँ पे बी वन पे आप यहाँ पे देख सकते हैं storage unit type जो है वो ई वन है। तो ई वन के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बल्क स्टोरेज इंडिकेटर है वो बी एल है और यहाँ पे स्टैक आप देख सकते हैं एट स्टैक है और जो स्टैक का हाइट है वो फोर है। तो यहाँ पे एट का स्टैक यानी कि जो साइड बाय साइड रहेगा वो आठ का रहेगा और जो स्टैक का हाइट रहेगा यानी कि एक के ऊपर दूसरा जो मटेरियल रहेगा या फिर बॉक्स जो रहेगा उसके लिए आप चार ले सकते हैं। अपना जो storage unit type है उसको चार यूनिट रख सकते हैं उसके ऊपर। तो इसके हिसाब से एट इंटू फोर यहाँ पे thirty two total number of issue आप मेंटेन कर सकते हैं एक बिन टाइप के लिए। तो यहाँ पे सेकंड जो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड जो है वो भी आपका यहाँ पे storage unit type जो है वो आईपी है। तो आईपी के हिसाब से आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं स्टैक और स्टैक का जो हाइट है वो आप यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं। तो सिमिलरली अगर आपको यहाँ पे दूसरे टाइप का जो एस यू टी है जो हमने लिया है, सपोज हमने बी एक्स वन लिया है, बी एक्स टू लिया है, उसके लिए अगर आप यहाँ पे मेंटेन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं। सपोज हम न्यू एंट्रीज पे जाते हैं और यहाँ पे डब्ल्यू ज़ीरो वन लेते हैं, स्टोरेज टाइप ज़ीरो ज़ीरो फोर ले लेते हैं, स्टोरेज बिन टाइप जो है इसको हम सपोज ई वन ले लेते हैं और यहाँ पे एस यू टी जो है इसको हम बी एक्स वन ले लेते हैं और यहाँ पे बल्क स्टोरेज जो इंडिकेटर है इसको हम बी एल ले लेते हैं और यहाँ पे स्टैक्स में सपोज हम टेन ले लेते हैं और स्टैक का हाइट सपोज फाइव ले लेते हैं और यहाँ पे नंबर ऑफ जो एस यू है इसको सपोज हम फिफ्टी ले लेते हैं, राइट। तो आप ऐसे ही अपना जो different different storage unit type रहेगा उसके लिए आप यहाँ पे कितना आप मटेरियल रखना चाहते हैं, कितना हाइट में रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसको सेव कर लेते हैं।
तो बेसिकली BULK STORAGE के लिए इतना ही IMG settings होता है। तो अभी हम चलते हैं इसके टेस्ट सिनारियो के ऊपर। तो टेस्ट सिनारियो के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मटेरियल मास्टर एक क्रिएट करना पड़ेगा। तो हम सपोज, अ, एक material master M M zero one के लिए क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इंडस्ट्री सेक्टर जो है इसको हम टाटा मोटर्स दे देते हैं, मटेरियल जो है इसको हम टाटा मोटर्स मटेरियल दे देते हैं, एंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमको जो है वेयरहाउस मैनेजमेंट 1 एंड 2 का व्यू लेना है। तो यहाँ पे हम ऑर्गेनाइजेशनल डिटेल्स में जाते हैं और यहाँ पे हमको प्लांट लेना है, स्टोरेज लोकेशन लेना है, वेयरहाउस नंबर लेना है और स्टोरेज टाइप जो है इसको हमको सपोज हम डबल जीरो फोर ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको टेस्ट बल्क कर लेते हैं, BULK STORAGE आइटम कर लेते हैं और इसको हम केजी में ले लेते हैं, मटेरियल ग्रुप डाल देते हैं। यहाँ पे बेस यूनिट ऑफ मेजर जो है इसको पीस में ले लेते हैं और तो यहाँ पे परचेजिंग ग्रुप टी एम जीरो। तो यहाँ पे बेसिकली जो WM का 1 व्यू है, यहाँ पे आपको स्टॉक प्लेसमेंट के लिए, यहाँ पे stock removal and stock placement के लिए डिफाइन करना है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं BULK STORAGE के लिए बी एल के है, तो यहाँ पे भी आपको वो BULK STORAGE का जो बी एल के है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। और यहाँ पे जो आपको BULK STORAGE का इंडिकेटर है आपको यहाँ पे बी एल टाइप का सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो है वेयरहाउस मैनेजमेंट 2, यहाँ पे आपको क्या करना है, एली क्वांटिटी में आपको सपोज यहाँ पे आप 100 ले सकते हैं और यहाँ पे यूनिट जो है इसको आप पीसी पे दे सकते हैं 100 piece and storage unit let's say B x one पे। एंड, uh, सपोज आपको क्या करना है, यहाँ पे सपोज आप 50 ले लीजिए और यहाँ पे पीस पे ले लीजिए और जो एस यू टी है आप यहाँ पे बी एक्स टू दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो सपोज छोटी वाली जो क्वांटिटी होता है बी एक्स वन यानी कि जो स्मॉल बॉक्सेस होता है उसके लिए आप यहाँ पे 100 पीस रख सकते हैं। और जो अगर हम इसको चाहें तो इसको उल्टा भी कर सकते हैं। सपोज आप यहाँ पे 100 के लिए बी एक्स टू ले लीजिए और जो 50 के लिए बी एक्स वन ले लीजिए, यानी कि आपको बी एक्स टू के अंदर आप 100 पीसेस ऑफ मटेरियल रख सकते हैं और बी एक्स वन के अंदर जो स्मॉल टाइप के बॉक्सेस होते हैं उसके अंदर आप 50 का जो मटेरियल है इसको आप रख सकते हैं। तो हम यहाँ पे एंटर कर लेते हैं और यहाँ पे मटेरियल का जो प्राइस है इसको सपोज हम 10 दे देते हैं। तो यहाँ पे हमारा मटेरियल जो है ये क्रिएट हो गया है। इसको हम कॉपी कर लेते हैं और अभी हम इसके लिए एक परचेज ऑर्डर बनाते हैं। Slash N M E twenty one N पे जाते हैं। तो यहाँ पे purchase organisation, company code, material, और यहाँ पे सपोज टेन दे देते हैं। यहाँ पे प्लांट भी दे देते हैं, एंटर कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पे जो भी डिटेल्स आपको एंटर करना है आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको चेक कर लेते हैं। ओके, तो ये वार्निंग है, हमको इससे कोई इश्यू नहीं है, हम इसको सेव कर लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे पीओ क्रिएट हो गया है। अभी हम चलते हैं इसके लिए जीआर करेंगे, slash N M I Jio पे हम जाते हैं। तो यहाँ पे हम माइगो में जाने से पहले चलिए इसका स्टॉक देख लेते हैं M M B and L S twenty six पे। तो यहाँ पे हम जाते हैं एम एम बी में, हम यहाँ पे प्लांट एंटर कर लेते हैं, स्टोरेज लोकेशन डाल देते हैं इसको। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मटेरियल है यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, on order stock only ten quantity के लिए है। सिमिलरली हम यहाँ पे जाते हैं एल एस ट्वेंटी सिक्स में, तो यहाँ पे हम अपना वेयर हाउस नंबर डाल देते हैं और हम इसको देखते हैं एल एस ट्वेंटी सिक्स में हमारा कोई भी यहाँ पे स्टॉक नहीं है, नो क्वांट्स वर सिलेक्टेड, इसीलिए हमारा ये आ रहा है। तो यहाँ पे हम सपोज गुड्स रिसिप्ट में जाते हैं और अपना परचेज ऑर्डर जो है इसको हम यहाँ पे देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा मटेरियल है, यहाँ पे हम इसको आइटम ओके करके चेक करते हैं। तो हमारा डॉक्यूमेंट ओके है। अभी हम इसको पोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो मटेरियल डॉक्यूमेंट है ये पोस्ट हो गया है। तो अभी हम चलते हैं अपना स्टोरेज, हम यहाँ पे स्टॉक चेक कर लेते हैं। तो हमारा जो एम एम का मूवमेंट टाइप है यहाँ पे आप अगर इसको देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा एम एम का स्टॉक टाइप है वो यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है। और यहाँ पे सिमिलरली आप अगर एल एस ट्वेंटी सिक्स पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपका, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा स्टॉक टाइप है वो 902 यानी कि जी आर का एक्सटर्नल रिसिप्ट के एरिया में यहाँ पे अभी अवेलेबल स्टॉक दिखा रहा है। तो जब हम चलिए इसके लिए एक टीओ क्रिएट करते हैं, फिर उसके बाद हम देखेंगे मूवमेंट जो है हमारा कैसे होता है। तो यहाँ पे जो मटेरियल डॉक्यूमेंट है हम इसके लिए एक टीओ जनरेट करते हैं। सपोज हम जाते हैं slash N L T zero six में, तो यहाँ पे हम इसको, आ, इसको एंटर करते हैं और हम यहाँ पे फोरग्राउंड में चेक करते हैं।
तो यहाँ पे no destination storage bin found करके बता रहा है क्योंकि हमने कोई भी स्टोरेज बिन यहाँ पे क्रिएट नहीं किया है। तो हम चलते हैं एल एस जीरो वन में और यहाँ पे स्टोरेज टाइप जो है ज़ीरो ज़ीरो फोर के लिए हम यहाँ पे स्टोरेज बिन जो है हमने जो स्ट्रक्चर बनाया था उसके हिसाब से सपोज हम ई वन ले लेते हैं। तो यहाँ पे स्टोरेज सेक्शन जो है ज़ीरो ज़ीरो वन ले लेते हैं और यहाँ पे बिन टाइप जो है हम यहाँ पे बी वन ले लेते हैं और यहाँ पे हम इसको एंटर कर लेते हैं, इसको सेव कर लेते हैं। तो हमारा जो ई वन क्रिएट हो गया है। अभी हम चलते हैं फिर ट्रांसफ़र ऑर्डर में, इसको कैंसिल करते हैं, देन अगेन हम इसको क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा डेस्टिनेशन स्टोरेज बिन है वो यहाँ पे जनरेट हो गया है। तो यहाँ पे आप इसके हिसाब से जो भी आपका डेस्टिनेशन स्टोरेज बिन है, जो आपने स्टोरेज बिन मेंटेन किया है इस storage unit type के लिए, सिर्फ वही वाला यहाँ पे अलाउ करेगा। तो यहाँ पे हमने मल्टीपल देखा, यहाँ पे जो हमारा स्टोरेज बिन है इसको हमने क्रिएट किया डिफरेंट डिफरेंट स्टोरेज बिन के साथ। एंड अगर आप यहाँ पे देखें सिक्स, अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हम स्टोरेज बिन टाइप जो हमारा डिफरेंट स्टोरेज बिन टाइप यहाँ पे अलाउड है इसके हिसाब से हम क्रिएट कर रहे थे। तो हमने ओनली ई टू के साथ जो है हमने अपना जो स्टोरेज बिन है वो हमने क्रिएट किया है, जो अलाउड स्टोरेज बिन टाइप है यहाँ पे ई टू के साथ क्रिएटेड है, इसलिए हमारा सिर्फ ई टू वाला जो है सिर्फ यही अलाउ कर रहा है, बाकी दूसरा कोई भी अलाउ नहीं कर रहा है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे एंटर कर लेते हैं और इसको सेव कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी हम जाते हैं अपने स्टॉक सिलेक्शन के ऊपर और यहाँ पे हम इसको रिफ्रेश कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लोकेशन ज़ीरो ज़ीरो फोर के लिए पुट अवे के लिए अभी टेन का स्टॉक है और यहाँ पे जो है पिकिंग के लिए टेन का स्टॉक है। तो यहाँ पे हमारा पिकिंग होके ये पुट अवे के लिए टेन का स्टॉक यहाँ पे शो कर रहा है। और यहाँ पे अगर हम एम एम बी का स्टॉक में देखेंगे, अगर इसको हम रिफ्रेश कर देते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अनरिस्ट्रिक्टेड स्टॉक में ऑलरेडी हमारा मूव हो गया है। तो अभी हम जाते हैं यहाँ पे ट्रांसफ़र ऑर्डर को कंफर्म करते हैं। तो यहाँ पे कंफर्म इंटरनली हम कर लेते हैं और इसको हम सेव कर लेते हैं। तो अभी हम जाते हैं एल एस ट्वेंटी सिक्स पे। यहाँ पे अगर आप रिफ्रेश करेंगे तो आपको यहाँ पे जो अवेलेबल स्टॉक है वो डबल ज़ीरो फोर में टेन की क्वांटिटी पे अभी दिखा रहा है। तो यहाँ पे BULK STORAGE चेक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सपोज आप एक और मटेरियल यहाँ पे क्रिएट कीजिए सिमिलर, ये सेम जो BULK STORAGE सेटिंग्स है इसके साथ ही आप यहाँ पे, अ, मतलब हमको सिर्फ मटेरियल मास्टर लेवल पे सेटिंग्स करना है, बाकी सारे सेटिंग्स जो है हमने ऑलरेडी कर लिया है। तो यहाँ पे आप मटेरियल मास्टर के साथ और एक मटेरियल यहाँ पे बनाइए with same BULK STORAGE setting, और यहाँ पे आप एक नया पीओ बनाइए। तो जो भी आपका नया पीओ बने उसके फिर उसके बाद आप जीआर बनाइए दोनों आइटम के लिए। फिर आप क्या कर सकते हैं, मतलब पीओ के आइटम में आप यहाँ पे दोनों ही लाइन आइटम में लेके अभी का जो मटेरियल अभी हमने यूज़ किया है और जो नया मटेरियल आप बनाओगे उसके लिए दोनों ही मटेरियल के लिए आप पीओ क्रिएट कीजिए। फिर उसके बाद आप जीआर कीजिए, जीआर करने के बाद फिर आप टीओ क्रिएट कीजिए, यानी कि ट्रांसफ़र ऑर्डर क्रिएट कीजिए, फिर कंफर्म करिए। और कंफर्म करने के बाद आप देखिए आपका जो सिस्टम है वो कौन सा बिन आपको प्रपोज कर रहा है, आपको कौन से बिन में रखने के लिए दे रहा है। तो ये आपका काम है, आपको ये वाला करना है BULK STORAGE चेक करने के लिए कि कौन सा सिस्टम जो है आपको अलाउ कर रहा है, कौन से सिस्टम, अ, कौन से स्टोरेज बिन में आपको मटेरियल रखने के लिए अलाउ कर रहा है। तो ये था आज का क्लास। आई होप आपको ये क्लास समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप क्वेश्चन में पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आप ग्रुप ज्वाइन किया है तो आप ग्रुप में भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ग्रुप का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको क्लास पसंद आया या फिर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो ज़रूर ही इसको लाइक कर दीजिए। और अगर आपके भी कोई दोस्त जो M M and W M के ऊपर प्रिपेयर कर रहे हैं, उनको आप सोच रहे हो कि उनको कोई हेल्प मिल सकता है, आप ये वीडियो उनको भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं फिर अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद एंड टेक केयर।